नमस्कार दोस्तों, अगर आपके पास Realme 13 plus 5G mobile और आप उसमें fingerprint setting करना चाहते हो, यानी कि fingerprint लॉक लगाना चाहते हो, तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कैसे आप लगा सकते हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लीजिए। सेटिंग को ओपन करोगे तो नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है एंड यहाँ पर ऑप्शन दिखाई देगा सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा डिवाइस अनलॉक, इस पर जाना है। अभी आपको फेस एंड fingerprint का ऑप्शन मिल जाएगा, तो इस पर क्लिक करना है। fingerprint पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर न्यूमेरिक, अल्फान्यूमेरिक, पैटर्न तीन ऑप्शंस मिलेंगे, तो किसी भी एक पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर मैं पैटर्न पे क्लिक कर रहा हूँ। उसके बाद आपके सामने इस तरीके से कंटिन्यू का ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे तो एक पैटर्न डालने के लिए बोलेगा, तो पैटर्न डाल लीजिए। उसके बाद फिर से कंफर्म कर लीजिए। कंफर्म कर ले करने के बाद आपके पास बोल रहा है कि आपके जो साइड बटन पे fingerprint दिया गया है उसको आप अच्छे से स्कैन करवाइए। तो देख पा रहे हो यहाँ मैं स्कैन करवा रहा हूँ और अच्छे से स्कैन करवा लेना है। जितना ही अच्छे से आप फिंगर स्कैन करवाएंगे उतना ही फास्ट आपका fingerprint वर्क करेगा। तो देखिए डन आ चुका है, डन पे क्लिक करेंगे और अब आपका fingerprint लॉक लग चुका है। मैं आपको दिखा देता हूँ लॉक करके। तो देखिए लॉक लगा हुआ है और फिंगर लगा दूंगा तो ये ओपन हो गया। तो इस तरीके से आप fingerprint लॉक सेट कर सकते हो।